दोस्तों नमस्कार। 2014 के चुनाव में अयोध्या का जिक्र नहीं था, 2019 के लोकसभा चुनाव में अयोध्या का जिक्र नहीं था, लेकिन 2024 का चुनाव सिर्फ और सिर्फ अयोध्या के जिक्र के आसरे बढ़ चला है। इससे पहले कभी शंकराचार्यों ने देश के प्रधानमंत्री को लेकर कोई टीका टिप्पणी नहीं की थी। इससे पहले कभी भी किसी भी मंदिर को उद्घाटन को लेकर इस देश के शंकराचार्यों को दरकिनार नहीं किया गया था। राजनीति और धर्म का टकराव शंकराचार्यों के जरिए और प्रधानमंत्री के आस्था और राजनीतिक सवालों के जरिए इस टकराव की परिस्थिति में कभी नहीं था। इससे पहले किसी मंदिर के उद्घाटन को लेकर ऐसा सवाल खड़ा नहीं हुआ कि तमाम राजनीतिक दल इनकार करने लगे या जो इनकार नहीं कर रहे हैं वह उसे अपनी जड़ों के साथ राजनीतिक तौर पर जोड़ते हुए दिखाई देने लगे। ऐसी परिस्थिति इससे पहले नहीं थी। यहां तक कि जो विश्व हिंदू परिषद निमंत्रण पत्र बांट रहा है, उस निमंत्रण पत्र को बांटते समय विश्व हिंदू परिषद के उसके अपने इतिहास को भी परखिएगा तो 1964 में विश्व हिंदू परिषद जब बना तो उस वक्त उसके लिए मुद्दा Ram Mandir नहीं था। उस समय हिंदुओं में जागृति पैदा करनी थी, हिंदुओं को जो धर्म छोड़कर चले गए उनको वापस लाना था। यहां तक कि 1980 में जब अशोक सिंघल ने विश्व हिंदू परिषद को संभाला तो वो अकेले दिल्ली के पत्रकार भवन में बैठे थे और हाथ से लिखकर कह रहे थे कि अब अयोध्या में Ram Mandir के निर्माण की जरूरत है। यानी उस दौर में भी bjp बन चुकी थी, लेकिन वो राजनीतिक तौर पर अयोध्या को हाथ में लेने को तैयार नहीं थी। उस वक्त आरएसएस राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ भी अपने तौर पर अपने दो पांव पीछे खींच के चल रहा था, लेकिन शायद इसीलिए 2024 का महत्व कितना बड़ा हो चला है इसकी कल्पना किसी ने नहीं की होगी। और इस ना करने वाली कल्पना के साथ आज तीन परिस्थितियों को परखने की शुरुआत कर डालिए, क्योंकि भारत की राजनीति बदल रही है। भारत की सामाजिक सांस्कृतिक पृष्ठभूमि तले इस देश के राजनीतिक चिंतन को अभी तक जिस रूप में सामने रखा गया उसमें बदलाव आ रहा है। इस देश के भीतर में धार्मिक सवालों को लेकर राजनीति ने इससे पहले मुद्दों के आसरे या भाषणों के जरिए या बयानों के जरिए जो कुछ कहा, अब वो खुले तौर पर नए स्वरूप में सामने आ रहा है। इस दौर में कांग्रेस भी उस दिशा में अब बढ़ चली है जहां उसे पहली बार समझ में आ चुका है कि दरअसल हिंदूवादी पार्टी अगर bjp खुद को कहती है तो दूसरे पॉलिटिकल पार्टी को हिंदू अपने आप को साबित करने की दिशा में bjp के तौर तरीकों के आसरे नहीं चलना चाहिए।
और राजनीतिक तौर पर ना सिर्फ कांग्रेस बल्कि ध्यान दीजिए, चाहे वह ममता बनर्जी हो, चाहे वो अखिलेश यादव हो, चाहे वो सीताराम येचुरी हो, चाहे कांग्रेस के भीतर बैठे हुए मनमोहन सिंह जो उम्रदराज हो चले हैं वह हो, या फिर मल्लिकार्जुन खड़गे जो पार्टी के अध्यक्ष हैं वो हो, या फिर सोनिया गांधी हो। इन तमाम सवालों के साथ इस देश की राजनीति क्या 22 तारीख के बाद बदलती हुई दिखाई देगी? और खास तौर से तब जब सवाल यह है कि इस देश के शंकराचार्य भी कुछ सवालों के साथ खड़े हो चले हैं और कांग्रेस शंकराचार्यों के साथ खड़े होकर निमंत्रण स्वीकार इसलिए नहीं कर रही है क्योंकि बहुत सारे सवाल शंकराचार्यों ने खड़े किए जो आस्था और धर्म के लिहाज से भी शायद मौजूदा वक्त में बहुत सारे सवालों को जन्म देते हैं। तो क्या वाकई 2024 के चुनाव के इर्द गिर्द इस देश के समूचे वातावरण को समेटा जा चुका है? इस सिलसिले को समझने के लिए तीन स्थितियां, एक अतीत का सवाल है, एक मौजूदा वक्त का है और एक शायद आने वाले वक्त का है। क्योंकि जब जब जिक्र शंकराचार्यों का होगा तो जरा इस बात पे गौर कीजिए कि दरअसल चारों शंकराचार्य किस बात से नाराज हैं और इनका महत्व क्या है, क्योंकि भारत की प्राचीन भारतीय सनातन परंपरा के विकास और हिंदुओं के प्रचार प्रसार में आदि शंकराचार्य का योगदान सबसे महत्वपूर्ण नहीं बल्कि सब कुछ रहा है। यानी सवाल आदि शंकराचार्य से आज जोड़ना पड़ रहा है। तो पहली लकीर शंकराचार्यों को लेकर, क्योंकि आदि शंकराचार्य ने देश के चारों दिशाओं में चार शंकराचार्यों के मठों की स्थापना की थी और चार मठ आज भी सनातन परंपरा का ही प्रचार प्रसार करते हैं। अब सवाल है कि इस देश की चार दिशाएं जो उत्तर, पूर्व, दक्षिण, पश्चिम है, अगर उन चारों मठों से यह आवाज आ रही है कि जो शास्त्र कहते हैं उसके हिसाब से अगर प्राण प्रतिष्ठा नहीं हो रही है और राजनीतिक तौर पर कांग्रेस उन शंकराचार्यों के साथ खड़ी है, तो एक मैसेज राजनीतिक तौर पर बहुत साफ अब निकलकर आने लगा है कि जिस दिन शंकराचार्य अयोध्या में Ram Mandir पहुंचेंगे उसी वक्त कांग्रेस भी पहुंचेगी। तो क्या इंतजार रहेगा सब साथ जाएं, या इंतजार रहेगा कि शंकराचार्य पहुंचे उसके बाद कांग्रेस पहुंचे, उसके बाद इस देश की राजनीति कदम मिलाए? क्योंकि राजनीति से धर्म का वास्ता चाहे राजनीतिक लाभ पहुंचाने के लिए या नुकसान करने की दिशा में चिंतन मनन होता रहा हो, लेकिन सवाल जब इस देश की आस्था से जुड़ा है, सनातन परंपरा से जुड़ा है, तो हमें लगता है कि उसमें ध्यान दीजिए। उत्तर मठ जो ज्योति मठ है, जोशी मठ में स्थित है, वहां पर शंकराचार्य स्वामी अविका अविमुक्तानेश्वर आनंद जी हैं, जिन्होंने बहुत साफ तौर पर इतने बड़े-बड़े सवाल शुरू किए स्वामी जी ने यह कहकर कि क्यों जो होना चाहिए शास्त्रों के लिहाज से नहीं हो रहा है, हम उस पर आए। दूसरी तरफ पूर्वी मठ है जो गोवर्धन मठ के तौर पर है, जो पुरी में स्थित है, जिसके शंकराचार्य स्वामी निश्चलानंद सरस्वती जी हैं। दक्षिण का मठ है श्रृंगेरी मठ, श्रृंगेरी मठ यानी शारदा पीठ, शारदा पीठ यानी कर्नाटक, और वहां पर शंकराचार्य स्वामी भारती कृष्ण तीर्थ हैं। उनके भी कुछ सवाल हैं और इन सवालों के साथ पश्चिमी मठ जो द्वारिका पीठ है, जो द्वारिका यानी गुजरात में है, वहां के शंकराचार्य स्वामी सदानंद जी भी हैं। स्थिति ऐसी भी आई कि दक्षिण मठ और पश्चिमी मठ यानी शंकराचार्य स्वामी भारती कृष्ण तीर्थ को और शंकराचार्य स्वामी सदानंद जी को बाकायदा सार्वजनिक बयान जारी करना पड़ा, शुभकामनाएं दी, लेकिन उनकी मौजूदगी नहीं है वहां पर। शुभकामनाएं इसी 8 तारीख को दी, यानी 2 दिन पहले दी, सार्वजनिक बयान के जरिए दी। हम वो सार्वजनिक बयान भी आपको दिखाएं, लेकिन उससे पहले 2-3 बात और है जो सवाल उठ रहे हैं। उसमें बहुत साफ तौर पर है, क्या मंदिर का शिखर निर्माण हो गया? क्या शिखर कलश की स्थापना हो गई? क्या शिखर ध्वज लग गया? और जब 17 अप्रैल को, यानी आने वाले अप्रैल के महीने में ही रामनवमी का दिन है, रामनवमी मतलब जब राम का जन्म हुआ था, तो क्यों उस दिन को नहीं चुना गया? तो क्या ये राजनीतिक तौर पर 2024 के चुनाव को प्रभावित या अपने अनुकूल करने की दिशा में मौजूदा सत्ता ने अपने कदम बढ़ा दिए? और यह हड़बड़ाहट क्यों थी कि इसके बाद नोटिफिकेशन हो जाए? ये सारे सवाल कहे जा रहे हैं, क्योंकि जो ज्योतिषा पीठ के जो अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती जी हैं, उनके अगर सवालों को बहुत साफ तौर पर समझे तो वो कहते हैं कि शंकराचार्यों का तो ये दायित्व है कि वो शास्त्र विधि का पालन करें और करवाएं भी। वहां पर शास्त्र विधि की उपेक्षा हो रही है और सबसे पहली उपेक्षा, मंदिर अभी तक पूरा हुआ नहीं है तो प्रतिष्ठा कैसे हो रही है? अधूरे मंदिर में प्रतिष्ठा क्यों हो रही है? तो क्या ऐसे ना माना जाए कि यह धर्मशास्त्र के खिलाफ है? हम किसी प्रधानमंत्री के खिलाफ नहीं है, हम एंटी मोदी नहीं, लेकिन हम एंटी धर्मशास्त्र कैसे हो सकते हैं? यानी अब जब विश्व हिंदू परिषद या ट्रस्ट की तरफ से जिस बात का जिक्र किया गया, यह भी बड़ी रोचक स्थिति है, क्योंकि जब हम जिक्र इस बात को लेकर कह रहे हैं कि ज्योतिषापीठ शंकराचार्य जो अविमुक्तेश्वरानंद सरस्वती हैं, ये अगर ध्यान दीजिए तो जब राम जन्मभूमि पुनरुद्धार समिति बनी थी तो उसके ये उपाध्यक्ष थे, विशेषज्ञ के तौर पर इनकी गवाही हुई।
ये समझौता वार्ता में शामिल थे और फैसला आने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने जब फैसला दे दिया तो जो शंकराचार्य धर्माचार्य का ट्रस्ट था वो ट्रस्ट क्यों खत्म कर दिया गया, ये सारे सवाल इनसे जुड़े हुए हैं। और ये कहते भी क्या है, हमें लगता है एक क्षण के लिए इसे सुनिए जरा।
चारों शंकराचार्य वहाँ पर नहीं जा रहे हैं। कारण क्या है, क्यों नहीं जा रहे हैं? किसी राग द्वेष के कारण नहीं, बल्कि शंकराचार्यों का ये दायित्व है कि वो शास्त्र विधि का पालन करें और करवाएँ। अब वहाँ पर शास्त्र विधि की उपेक्षा हो रही है। सबसे पहली उपेक्षा क्या है कि मंदिर अभी पूरा बना नहीं और प्रतिष्ठा की जा रही है। कोई ऐसी परिस्थिति नहीं है कि अपने को अचानक कर देना पड़े। ये हमको कहना ही पड़ेगा पूछे जाने पर कि ये ठीक नहीं है। अब यही हम कह रहे हैं तो हमको कहा जा रहा है कि ये लोग तो विरोधी हैं, एंटी मोदी हैं। इसमें एंटी मोदी की क्या बात है? हम एंटी मोदी नहीं है, लेकिन हम एंटी धर्मशास्त्र भी नहीं होना चाहते। धर्मशास्त्र के अकॉर्डिंग ही हम स्वयं चलना चाहेंगे और अपनी जनता को भी चलाना चाहेंगे, क्योंकि हमको धर्मशास्त्र से पुण्य पाप का बोध होता है। राम हैं ये किसने हमको बताया? हमारे धर्मशास्त्र।
ये बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि जब इन्होंने सवाल उठाया या इस देश के शंकराचार्यों ने सवाल उठाया तो उसके बाद जो ट्रस्ट के अध्यक्ष हैं चंपत राय, उन्होंने कहा कि दरअसल रामानंदा संप्रदाय के लोगों का यह स्थान है और शंकराचार्यों की जरूरत नहीं है। ये पहली बार निकलकर बात आई, तो क्या इन परिस्थितियों को ढकने की कोशिश राजनीतिक तौर पर तो नहीं हो रही है? और यह सवाल इसलिए भी महत्वपूर्ण है क्योंकि ना सिर्फ एकमात्र यही शंकराचार्य बल्कि जो गोवर्धन मठ के शंकराचार्य निश्चलानंद चंद स्वामी जो हैं, निश्चलानंद स्वामी, उनका कहना क्या था? उनका कहना था मेरा हृदय ऐसा नहीं कि प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम का निमंत्रण दे तो मैं फूल जाऊँ या निमंत्रण ना दे तो मैं कुपित हो जाऊँ। दरअसल राम जी शास्त्रों के हिसाब से प्रतिष्ठा हो यह जरूरी है और अभी प्रतिष्ठा शास्त्रों के हिसाब से नहीं हो रही है, इसीलिए मेरा जाना उचित नहीं है और आमंत्रण आया है कि एक व्यक्ति के साथ एक व्यक्ति आ सकता है। अब यहां पर सवाल है कि बाकी भी शास्त्रीय तौर पर जो दूसरे उन्होंने जो सार्वजनिक बयान दिया उसमें क्या लिखा। मसलन द्वारका के शंकराचार्य जो शारदा पीठ के शंकराचार्य हैं, उन्होंने बकायदा लिखा, यह सनातन धर्मावलंबियों के लिए प्रसन्नता का अवसर है। हम चाहते हैं कि अयोध्या में होने जा रहे परमात्मा श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा समारोह के सभी कार्यक्रम वेद शास्त्रानुसार धर्म शास्त्रों की मर्यादा का पालन करते हुए विधिवत संपन्न हो।
ऐसी भगवान द्वारकाधीश से प्रार्थना है। और इसको उनके निजी सचिव जो हैं जगत गुरु शंकराचार्य के ब्रह्मचारी सुबोधानंद ने जारी किया और ये बातों का जिक्र किया। वहीं श्रृंगेरी के शंकराचार्य, उन्होंने कहा कि शंकराचार्य जी इस दौर में जो समझ रहे हैं वो आशीर्वाद देते हैं कि अति पावन एवं दुर्लभ इस प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव के सुसंदर्भ में यथा योग भाग लेकर सभी आस्तिक भगवान श्री रामचंद्र जी के कृपा पात्र बनकर कृतार्थ होंगे। और उसके साथ उन्होंने कहा, हमने तो दीपावली में ही कहा था कि श्री राम तारक महामंत्र का जाप कीजिए, यही जरूरी है। तो वह उस दिशा में चले गए और उन्होंने भी इससे इनकार कर दिया कि वो जाएंगे। अब यहां पर सवाल है, हमें लगता है ये दोनों चीजों को देख लेना चाहिए एक बार, जो दोनों सार्वजनिक बयान दोनों शंकराचार्यों के जरिए जारी किए गए। ध्यान दीजिए तो दोनों ही सार्वजनिक बयान जो दोनों शंकराचार्यों ने जारी की, उसमें बहुत साफ तौर पर है कि वेद शास्त्रानुसार और धर्म शास्त्रों के हिसाब से ही यह प्राण प्रतिष्ठा होनी चाहिए। तो क्या यह सब कुछ नहीं हो रहा है और सिर्फ राजनीति हो रही है? क्योंकि यह सवाल बड़ा हो गया कि देश में सबसे पुराने राजनीतिक दल कांग्रेस ने आमंत्रण को क्यों स्वीकार नहीं किया। कांग्रेस की तरफ से जो तीन चार लाइनें खुले तौर पर आती हैं, उसमें उन्होंने लिखा कि भगवान राम की पूजा करोड़ों भारतीय करते हैं, धर्म मनुष्य का व्यक्तिगत विषय होता है, लेकिन bjp और आरएसएस ने सालों से अयोध्या में Ram Mandir को एक राजनीतिक परियोजना बना दिया और साफ है कि एक अर्धनिर्मित मंदिर का उद्घाटन केवल चुनावी लाभ उठाने के लिए किया जा रहा है। तो क्या वाकई ये राजनीतिक तौर पर एक जल्दबाजी मौजूदा सत्ता की दिखाई दे रही है? और ऐसा नहीं है कि इससे पहले किसी मंदिर के उद्घाटन या निमंत्रण पत्र किसी प्रधानमंत्री के पास ना पहुंचा हो। याद कीजिए 1951, 1951, जब सोमनाथ मंदिर का उद्घाटन था तो एक पत्र उस वक्त के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के पास भी आया था और जवाहरलाल नेहरू कलेक्शन के भीतर एक उनका पत्र है जो जवाब के तौर पर उन्होंने उस निमंत्रण के लिए क्या लिख कर दिया। उन्होंने बहुत साफ तौर पर शुक्रिया अदा किया कि निमंत्रण आपने भेजा और आपका पत्र 22 अप्रैल 1951 को मिला है। यह जवाब वो 24 तारीख को लिख रहे हैं। उन्होंने कहा कि 22 तारीख को मिला और निमंत्रण को लेकर मैं खुश हूं।
लेकिन जिस तरह की समस्याएं इस वक्त हैं देश के सामने, उसमें मंदिर उद्घाटन के लिए दिल्ली छोड़ना उचित नहीं है। पहले तो उन्होंने अपने कामकाज की जरूरत को बताया, उसके बाद उन्होंने कहा कि कोई भी एक व्यक्ति के रूप में इसमें हिस्सेदारी कर सकता है, लेकिन सरकार के प्रतिनिधि के रूप में इसमें शामिल होना एक धर्मनिरपेक्ष राज्य के चरित्र के अनुरूप नहीं है। अगर उस दौर को याद कीजिएगा तो वो मानकर चल रहे थे कि भारत का संविधान जो 1950 में सामने आ चुका था और दुनिया ने भारत को एक सेकुलर कंट्री के तौर पर देखा, समझा और सब जानते थे कि खास तौर से विभाजन के बाद बड़ी तादाद में यहां जो माइनॉरिटीज हैं उनकी मौजूदगी बहुत ज्यादा है। बावजूद इसके भारत के संविधान ने सेकुलरिज्म को अपनाया, तो किसी एक धर्म के साथ देश का प्रधानमंत्री जो संविधान की शपथ लेता है वो कैसे खड़ा हो सकता है, इसकी एक लकीर उस वक्त नेहरू ने खींची। और नेहरू इस रूप में भी समझिए कि आधुनिक भारत के मंदिरों को वो किसे कहते थे। पहली बार उन्होंने भाखड़ा नंगल बांध को लेकर किया, जब उसका उद्घाटन कहा, कहा यही आधुनिक भारत के मंदिर हैं। वैज्ञानिक अनुसंधानों को लेकर किया, जो बिजली संयंत्र औद्योगिक प्रगति जो हो रही थी उसके मद्देनजर किया उन्होंने। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि नेहरू पूरे तरीके से अलग थे, क्योंकि याद कीजिए जब श्यामा प्रसाद मुखर्जी के करीबी रहे मौली चंद शर्मा, जब नेहरू के निकट आए या उनकी दूरी जब आरएसएस से हो रही थी तो उन्होंने गोलवलकर जो सरसंघ चालक थे उन पर भी हमला करना शुरू किया था। तो नेहरू ने उन्हें समझाया था नहीं नहीं ये ठीक नहीं है। और इतना ही नहीं, कमला नेहरू के गुरुस्वामी अखंडानंद थे, जिसका जिक्र तो खुद आरएसएस भी करती है, और रामकृष्ण मिशन से जुड़े हुए थे अखंडानंद। और स्वामी अखंडानंद जो थे वो कमला नेहरू के अगर गुरु थे तो अखंडानंद के करीबी वो गुरु गोलवलकर के भी थे। इसीलिए इस देश के भीतर में सामाजिक सांस्कृतिक संगठनों के लेकर एक लक्ष्मण रेखा रही, राजनीति की एक लक्ष्मण रेखा रही। लेकिन 2024 आते आते अगर ये सारी चीजें एक साथ खड़ी हो गई हैं तो राजनीतिक तौर पर 2024 इस देश के सामाजिक, सांस्कृतिक और धार्मिक पहलुओं को लेकर कितना महत्वपूर्ण है, अब इसे भी समझा जा सकता है। लेकिन हमें लगता है इस बात को जिक्र राजनीतिक तौर पर बहुत जब उछाला जा रहा है तो कुछ अतीत की बातों का जिक्र होना चाहिए। खासतौर से सोनिया गांधी को लेकर जब यह सवाल किया गया कि सोनिया गांधी ने क्यों निमंत्रण ठुकरा दिया और किस रूप में उनके किससे रिश्ते हैं, तो हमें लगता है यहां कुछ चीजों को और परखिए, क्योंकि 98 में उन्नीस सौ में तिरुमला तिरुपति देवस्थानम में उस समय अध्यक्ष थे सुब्बी रामी रेड्डी, जो कांग्रेस से जुड़े थे। उन्होंने सोनिया गांधी को तिरुपति मंदिर में दर्शन कराए। बड़ा विरोध हुआ, लेकिन बतौर कांग्रेस अध्यक्ष वो वहां पर गई थी और अपने पति और अपने सास के धर्म का पालन करती हैं, इसका जिक्र उन्होंने वहां पर किया। पति यानी राजीव गांधी, सास यानी इंदिरा गांधी। और उस दौर में सीडब्ल्यूसी ने एक प्रस्ताव भी किया था, लिखा था कि हिंदू धर्म भारत में धर्मनिरपेक्षता का सबसे प्रभावी गारंटर है। और उसके बाद इस बात का भी जिक्र था, लेकिन किसी भी राजनीतिक सत्ता को धर्म के आश्रय चीजों को नहीं देखना चाहिए। और 1999 में बाकायदा संघ की तरफ से जब पूरी राजनीति चल रही थी तो रामराज्य बनाए रोम राज्य क्या आप भूल सकते हैं जो प्रचार प्रसार उस दौर में हो रहा था। और उसी वक्त 1999 में जो भारत के रोमन कैथोलिक एसोसिएशन है उसने बाकायदा एक पर्चा जारी करके कहा कि सोनिया ईसाई कैथोलिक धर्म का पालन नहीं करती। अब ये सारी चीजें अगर आ रही हैं तो आप बहुत सारे पन्ने खोलेंगे, कहेंगे कि राजीव गांधी के शहबानो केस के पन्ने खोलिए या बाबरी मस्जिद का ताला जो रामलला की मूर्ति जहां रखी हुई थी उसे खुलवाने का जिक्र भी हो। ये पहल तो कांग्रेस की तरफ से हुई थी और 31 जनवरी 1986 को ताला खुलवाने की याचिका होती है और 1 फरवरी 1986 को जो जिलाधीश थे के एम पांडे ने 37 साल से बंद पड़े बाबरी मस्जिद के गेट को खोलने का आदेश दे दिया। उनके अपने आदेश से तो जाहिर तौर पर ऊपर से दबाव था या ऊपर से कहा गया था। तो राजनीति अपने तौर पर हथकंडों के लिए हर अवस्था का इस्तेमाल करती है, लेकिन राजनीति ही उसमें समा जाए शायद ऐसा होता नहीं है। और ये परिस्थिति जिस रूप में सामने निकलकर अब आ रही है, उसमें लगता है हमें एक चीज का जिक्र और करना चाहिए। कांग्रेस ने पहली बार एक निर्णय लिया है। इससे पहले कांग्रेस या खुद कहें Rahul Gandhi को याद कीजिए तो इस रूप में वो bjp से डरे और सहमे रहते थे कि उनको अपना जनेऊ दिखाने की जरूरत पड़ गई, मंदिरों में आवाजाही शुरू हो गई, एक सॉफ्ट हिंदुत्व का जिक्र शुरू हो गया। यहां पर हमें लगता है कि कांग्रेस शायद उस राजनीति से दूर हो गई जिसको नेहरू ने संभाला, जिसको इंदिरा गांधी ने संभाला। क्योंकि इंदिरा गांधी के दौर की राजनीति को अगर समझिए तो इस स्वयंसेवक संघ से जुड़े हुए एकनाथ रानाडे, जब विवेकानंद शिला स्मारक का कार्य पूरा हुआ तो इंदिरा गांधी ने रानाडे को मुलाकात के लिए बुलाया और उनको बहुत साफ तौर पर बदला कि दरअसल स्वामी विवेकानंद के विचार तो दुनिया भर में फैलाने की जरूरत है और भारत को दुनिया का केंद्र बनाने में अब उनकी सरकार रानाडे के साथ खड़ी है। शर्त सिर्फ एक ही है और वो शर्त बहुत साफ तौर पर रखी गई कि स्वामी विवेकानंद को हिंदू संत की जगह भारतीय संत कहा जाए। रानाडे राजी हो गए।
और एक झटके में जरा सोचिए, उस दौर को अगर याद कीजिए तो गुरु गोलवलकर से लेकर देवरस तक के दौर तक आते आते एक ऐसी परिस्थिति बनी रही जहाँ रानाडे जैसा शख्स आरएसएस के साथ नहीं था और स्वामी विवेकानंद को भारतीय संत के आश्रय वो दुनिया भर में प्रचार कर रहे थे। तो कांग्रेस राजनीति के महीन धागों को कैसे पहले समझती थी और अब अगर नहीं समझ पा रही है और इस देश के भीतर में bjp अगर खुद को हिंदूवादी पार्टी कहने से हिचकती नहीं है और हिंदूवादी पार्टी कहते कहते संविधान की लकीर मिट रही है या इस देश के सांस्कृतिक जड़ों को दोबारा से नए परिवेश के साथ सियासी तौर पर लाया जा रहा है, तो क्या 2024 के बाद की राजनीति इस देश के भीतर में एक भारी परिवर्तन की दिशा में बढ़ जाएगी? यह सवाल भी संयोग से साधु संत और शंकराचार्यों से जुड़ा है। अगर 22 तारीख के बाद शंकराचार्य इस देश के और रामनवमी के मौके पर जो 17 अप्रैल 2024 को है, चुनाव के बीच में ही पड़ रहा है, जिसका जिक्र इस दौर में शंकराचार्यों ने कर भी दिया कि क्यों इतनी जल्दबाजी थी और क्या इस बात का वाकई डर था कि नोटिफिकेशन आ जाएगा, इसको अगर एक पर्सपेक्टिव में समझने की कोशिश कीजिए तो क्या 2024 का चुनाव पूरे तरीके से अयोध्या और Ram Mandir के इर्द गिर्द ही होने वाला है? इनकार तो कोई नहीं करेगा। तो क्या राजनीति इस देश के भीतर में अब खुले तौर पर उन मुद्दों को भी अपने साथ लेकर चलने को तैयार है जो सुप्रीम कोर्ट के भीतर विरोध जिसका होता था कि आप धर्म को राजनीतिक हथकंडा नहीं बनाएँगे, चुनाव आयोग जो कहता रहा कि आप सांप्रदायिकता और धर्म के आश्रय नहीं चलेंगे, क्या ये सारी परिस्थिति एक झटके में बदल गई क्योंकि मौजूदा सत्ता की यह जरूरत है? ये सारे सवाल हैं और बड़े महत्वपूर्ण सवाल इसलिए हैं कि राजनीतिक तौर पर अगर शंकराचार्यों के पीछे कांग्रेस चलेगी या इंडिया चलेगी तो राजनीतिक तौर पर bjp को आने वाले वक्त में बड़ी मात मिलेगी, यह भी सच है। लेकिन क्या इस शह और मात के खेल में भारत के अपने सामाजिक, सांस्कृतिक और धार्मिक अवस्थाओं के साथ-साथ इस देश के भीतर का जो सेकुलरिज्म वाला एस्पेक्ट था, जो कॉन्स्टिट्यूशन में जिसको दर्ज किया गया और एक लंबी बहस नहीं, बरसों बरस की बहस जिसमें संविधान सभा में इसको लेकर जिक्र होता था, वो तमाम बातें बेमानी साबित हो रही हैं या बेमानी साबित हो जाएगी? शायद इसीलिए 2024 बड़ा महत्वपूर्ण बरस है और 22 जनवरी के बाद इस देश की राजनीति जिस दिशा में जिस तरीके से करवट लेगी, उसमें इस देश के साधु संत और शंकराचार्यों की भूमिका क्यों महत्वपूर्ण है, यह सिर्फ इस बात से समझा जा सकता है कि दरअसल भारत के सनातन परिस्थितियों में वही जड़ है और वहीं से अगर सवाल उठने शुरू हो जाएं तो धर्म की सत्ता को चुनौती देने की स्थिति में क्या मौजूदा राजनीति खड़ी होगी या मौजूदा राजनीतिक सत्ता ने धर्म की सत्ता को इस दौर में चुनौती दे डाली है? बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।